गुना शहर में पहुंची विजय संकल्प यात्रा जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान के साथ भारती जनता पार्टी के प्रिदेश अध्यक्ष राकेश सिंग एवं पूर्व मंत्री गोपाल भारगव भी गुना पहुंचे तैशुदा कारिक्रम से तकरीबन दो गुंटे बाद मुख्यमंत्री इस कारिक्रम में पहुंचे इस बीच पूर्व मंत्री गोपाल भारगव ने कॉंग्रिस के शासन पर निशाना साथते हुए कहा कि पहले भी मिस्टर बंटादार यानि दिग्वेय सिंग शासन था और कहा इसके साथ ही गोपाल भारगव ने कहा कि कॉंग्रेस ने युवाओं के लिए तीन तरहा की नौक्रियां खोल दी हैं पहली तो मवेशी चराने की वहीं दूसरी बैंड बाजा वा जाने की साथ ही तीसरी नौकरी उन्होंने साप पकड़ने की बताई वहीं गोपाल भार देखेगा वहीं इनका तातपर यह था कि जितरे भी मंत्री हैं वे सब साप हैं इसके साथ ही उन्होंने जोतिरादित्य सिंधिया और दिग्विय सिंग पर कटाक्ष करते हुए कहा कि जिस तरह से यह लोग एक संपरदाय विशेश के वोट पाने के लालच में सेना तक को ग कर दिया तो उनका साथ देंगे देते देते वे दोबारा से चीन के गुलाम हो जाएंगे तो उनके राजमहल भी नहीं बचेंगे मिश्टर बंटाधार जो दिखवे ऐसी थे वही सरकार को पीछे रिपूर्ट कर दे चला रहे हैं अब लोग याद कर रहे हैं मैं आप सभी लोग से आगरे करना चाहता हूं आपको सदम ज्यान मान हैं जब आप तो इस बात को बता रहे हैं मुझे पता रहे हैं नौजवान भी अपने आपको ठगा मैसूस कर रहे हैं जब एक कहा गया था कांग्रेस पार्गी के बचल पत्र में कि हम प्रित्तेग नौजवान को 4000 रुपया बेरुजगाली बता देंगे एक भी नौजवान बता है उसके लिए 4000 रुपया तो छोड़ो 4 रुपया भी मिला क्या अब पुब्लिक में और निर्वाज से तनौकर होता है सेवक होता है गुपाल भारवाव सेवक है शुवरादी सेवक है और हमारे प्रदेश सद्दक्षी राके सिंगी सेवक है हम लोग कहीं कि राजय महाराजा नहीं है यह किसांद बत्र बैठे हैं दौन और बागी यहां पर कि आधे हैं हमें को घर्व मेसूच नहीं उत्र आ जाओ मारा जाते हैं और अच्छा भगवार ने किसी महराणी कोक से जन्व नीदिया हम दोगरी धर में प्यदा होगे हैं लेकर बेए मान नहीं एस बास को हम केहना चाहेते हैं मरकाद में हमें हंसकार्ण के साथ घड़्द साधार था एक्सिडेंट था जैसे मारूती नहीं कुछ गई उपोई साधार कहते हुँ शर्माना चाहिए कितना हाट येस भरा था नियों तो धंक से हमारे सेनकों का कतल किया गया हत्या की गई लेकिन देखुजिया कहते हैं कि एक संपर्दाय कि जाती विशेश की वोटर होन बढ़ जाएंगी अरे बोटर बोटर तर दलती रहेंगी पार्ट क्यां नेता बलते बढ़ते रहेंगे लेकर हिंदुस्तान ही नहीं बचेगा सुद्धिक विशेशी हमें कहना चाहते हैं तुमारे राग उगड़ कि पिले का क्या होगा तुमारे जबी जाएजा का क्या हो पढ़े लेकि नौजवानों के लिए तुमारे सी चराने की ट्रीनिंग दे रहे हैं आपके पूर चराने की नोखने की दे रहे हैं और हमें अभ्याकारी में दिया है कि तीसरी नोखनी और पूर रहे हैं उससाफ कड़ में नाग नागे ने को पकड़ दें कि नोखी देर आप 500 रुप्या देंगे ज़िए एक साफ को पकड़ के लाओ पर अरे हम क्या दे सब साफ पकड़ जाएगे तो भल्ला भूम में बैठे का क्वान मंत्रियों के तो बंगले खारी हो जाएगे सब साफ पकड़ जाएगे असल बास्ता की भाउना बनी हैं इस चुना में इस बितक को हम तोड़के दखाएगे और हमारे बीज नौजवान किसान भाइक माता हैं बेन जूब बैठी हैं आज इस बात का प्रंड लेंगे चाह कोई राजा हो चाह कोई महरा जाहो लोग कंत्र में सब से बड़ी होती है तो हम भारत माता की जै बोलके और हम एक नारा भी लगाएं इसी मंच पर से प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंग ने कहा कि कमलनाथ सरकार केवल एक ही काम कर रही है वैसिर्फ भारती जनता पार्टी के कारेकरताओं को जूटे मुकदमों में फसा रही है जिसका तात्पर है कि इस से वे कारेकरता डर जाएंगे और घर बैट जाएंगे जिस पर होंकार भरते हुए भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि पार्टी के कारेकरता उस समय भी नहीं डरे जब मात्र 11 लोगों ने मिलकर भारती जनसंकी स्थापना की थी और आज भारती ग्यारा करोड कारेकरताओं के साथ सबसे बड़ी पार्टी बन गयी है आधर भारती जनता पार्ती का ये ध्वज लेकर हाथ में माभाती की सेवा के लिए विजय के संकर्थ के साथ हम निकल पड़े हैं और जब भाती जंता भाती का करकरता जंता के आशीरवास से निकल जाता है तो दुनिया की कोई ताकत विजय प्राथ करने से हमें रोग नहीं सकती आचार सहीता का अंतजार कर रहे थे लोग सबा की आचार सहीता जिस दिन लगी शाम को छे बजे दो पहर एक बजे ही इन्होंने किसानों के मुबाइल पर एसेमेस के संदेज भेज दिया कि भाईयो अब आचार सहीता लग गई है और इसलिए छमा करिए हम आपका करजा माफ नहीं कर सकते मज़िपरदेश का किसान लग्रीजाग्रू ब्रूप किसान है उसको मानू मैं कि अगर तुम्हारे करजा माफ करने की मचशा होती तो तुम लाल पीले नीले हरे कार्ड नहीं भरवाते 24 बेंटे में बैंकों से रेकार्ड बरवाते और मज़्य प्रजिस के किसानों का करजा माप कर देते लेकिन तुमारी मनसा करजा माप करने की नहीं है और इसलिए किसान ने भी उस SMS के जवाब में अपनी तरफ से संदेश लिखकर भेज दिया कि कमलाज जी आप मजबूरें आचार सहीता लग गई है करजा माप नहीं कर सकते सुन लीजिए कमलाज जी हम भी मजबूर है आचार सहीता लग गई है लोगसभा के चनाव सामने है और हमने निर्ने कर लिया है कि लोगसभा के चनाव में कमल पर वोट लगाकर नरेंदर मोधी की सरकार हम बनाएंगे जो आक्रोश किसी प्रदेश की सरकार के खिलाब देखने को मिल रहा है इतिहास गवा है मुझे लगता है आजादी के बाद किसी सरकार का इतने कम समय में इतना विरोज नहीं हुआ होगा चितना मत्य प्रदेश में इस कमनाज की सरकार का होगा ये आकारण नहीं है योजनाय तो बंद हो गई माननी शवराची उसके बारे में और बताएंगे लेकिन कानून वरस्ता की भी हालत क्या है आज पुरे प्रदेश में कानून वरस्ता ठप पड़ी है भारती जन्ता पाइटी के कारकरताओं पर इस मौके पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहन ने कहा कि यह पार्टी बेइमान पार्टी है यह कहे का बलनात सरकार बेइमान सरकार है उन्होंने यह भी कहा कि जब वे आ रहे थे तो लोगों ने उन्हें आवेदन दी लोगों का इलाज नहीं हो पारा है इसको लेकर वे आवेदन दे रहे हैं साथ ही उन्होंने कहा कि जब उनकी सरकार थी तो किसी को भी इलाज के लिए भटकना नहीं पड़ता था वहीं उन्होंने बताया कि कॉंग्रेस सरकार ने आदिवासी महिलाओं के खातों में आने वाले हजार रोपे की पेंशन को भी लूट लिया है वे उन्हें भी पेंशन नहीं दे रहे हैं इसके साथ ही इन तीनों नेताओं ने मंचपर से आगामी लोकसभा में भारती जनता पारटी के हाथ मजबूत करने एवं नरेन मोधी को दुबारा प्रधान मंत्री बनाये जाने की बात भी कही अब कज तान नहीं है, कर्ज कर्ज है, इसे चुका है, इतनी जल्दी रंग बदल रहे हो, दूसरा पत्र मेरे पास आपदर आया है और उसमें सहरिया समाज की बेहनों ने जिया है कि भाईया जो एक हजार रुपिया खाते में आता था वो खाते में नहीं आ रहा हमारे खाते में एक हजार रुपिया मेना दलवाएं बारे कांग्रेस बालो गरीबों की बात करके एक हजार रुबिया भी तुमने छीन लिया इन करीब सहर यहों से तीसरे तरह के हावे जनाए इलाज के लिए क्याम बीमार हैं आप हमारा इलाज करवाते हैं मेरे मित्र बैठे साथी राकेव की गोपाई जी गोपिलाज जी विरेंडर जी कभी किसी बीमार को मैंने निरास नहीं जाने दिया बेहनों और भाई कार चारो तरफ हाहकार मचा रही है यहीं से पूरी आस्पगल में लगा हुआ है सेव पुरो चंबर के भी आड़ो सतना हो अरे रोज खबरें आती है सुनने में कल फिर सतना में मात जुम बालत काव परहन करके और हत्या कर दी गई इसके पहले दो बच्चे स्रियांज प्लियांज सरे आम भरे बलाज स्कूल बस्ते उठा लिये गए बारा तेरा दिन तक उनके माता पिता दरदर की छोकर खाते रहे